नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चैनल इंटरनेशनल अफेयर पर। तो दोस्तों, आप सबको पता होगा कि रूस और यूक्रेन में जंग 24 फरवरी को स्टार्ट हुआ था और आज 12 मार्च है, यानी 17 दिन होने चले हैं और आज भी रूस और यूक्रेन की सेना जंग लड़ रही है। जब जंग शुरू हुआ था तब यह अनुमान लगाया जा रहा था कि रूस 4 से 5 दिनों में यूक्रेन पर अपना दबदबा बना लेगा, लेकिन आधे महीने बीत जाने के बाद भी रूस अभी यूक्रेन से युद्ध लड़ ही रहा है, जिससे अब रूस धीरे धीरे कमजोर पड़ता दिख रहा है। इसी बीच अमेरिका ने कुछ ऐसी चेतावनी दे डाली है जिससे पूरी दुनिया पर मुसीबत बढ़ सकता है। बता दें कि रूस और यूक्रेन का युद्ध अभी भी चल रहा है। इस जंग में यूक्रेन को पश्चिमी देशों की मदद तो मिली रही है, लेकिन किसी भी देश ने रूस से लड़ने के लिए अपनी सेना भेजने से इनकार कर दिया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने मिग लड़ाकू विमान को पोलैंड से यूक्रेन भेजने की अपनी योजना को खारिज करते हुए तीसरे विश्व युद्ध की चेतावनी दे डाली है। बाइडन ने कहा है कि हम रूस से सीधे तौर पर नहीं लड़ उलझेंगे। हालांकि बाइडन ने कहा कि हम पूरी ताकत से एकजुट होकर नाटो के एक एक इंच क्षेत्र की रक्षा करेंगे, लेकिन हम यूक्रेन में रूस के खिलाफ युद्ध नहीं लड़ेंगे। अगर नाटो और रूस के बीच टकराव होता है तो तीसरा विश्व युद्ध होगा, जिसे रोकने के लिए हम प्रयास करना चाहेंगे। आपको बता दें कि बाइडन का यह बयान ऐसे समय पर आया जब पोलैंड ने यूक्रेन को 28 मिग 29 विमान देने का ऑफर दिया था, लेकिन बाइडन ने इसे रोक दिया है, क्योंकि बाइडन को डर सता रहा है कि यदि रूस के खिलाफ यूक्रेन को लड़ाकू विमान दिया तो तीसरे विश्व युद्ध होने से कोई नहीं रोक सकता है। इसी को जवाब देने के लिए रूस बाहरी देशों से मदद लेने में बिल्कुल भी परहेज नहीं कर रहा है। द सन की खबर के मुताबिक सीरिया की सेना ने जंग में रूस के तरफ से लड़ने के लिए सैनिकों को भर्ती करना शुरू कर दिया है और हजारों लड़ाके युद्ध में शामिल होने के लिए तैयार हैं। वहीं रूस की सुरक्षा परिषद की मीटिंग में पुतिन ने कहा कि मिडिल ईस्ट में जो लोग लड़ाई में हिस्सा लेना चाहते हैं तो उन्हें इसकी अनुमति दी जाएगी। साथ ही रूस के रक्षा मंत्री ने कहा कि सोलह हजार वॉलंटियर रूस समर्थन सेना की तरफ से लड़ने के लिए तैयार हैं। पुतिन ने इस मीटिंग में कहा कि जो लोग पैसे के लिए नहीं, अपनी मर्जी से डोनबास इलाके में रहने वाले लोगों की मदद के लिए आगे आना चाहते हैं, हम उन्हें इसकी अनुमति देंगे। रक्षा मंत्री शोइगु ने कहा कि रूस मध्य पूर्व के देशों के सोलह हजार से अधिक वॉलंटियर्स को जानता है, जिन्हें इस्लामिक स्टेट समूह के खिलाफ रूस की मदद की थी और जो खुद की इच्छा से रूस की मदद करना चाहते हैं। खैर, आपका क्या राय पूरे इस घटना पर? क्या मिडिल ईस्ट के लड़ाके रूस के साथ देंगे कि नहीं देंगे? आप अपना राय कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल इंटरनेशनल अफेयर को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप अपडेटेड रहें वर्ल्ड और डिफेंस के तमाम खबरों से।